हेलो बच्चों, आज मैं आपको class 10 का chapter number 3 pair of linear equation in two variables, इसके कुछ वन मार्क के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराऊँगी। एट टू टेन क्वेश्चन हैं, लेकिन सारे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं क्योंकि ये आपके पास एग्जाम में आए हुए हैं। आपको ये पता चल जाएगा कि वन मार्क के क्वेश्चन इस चैप्टर से किस पैटर्न के आ सकते हैं। ठीक है, बाकी हमने सपोर्ट मटेरियल और ये डीओई के प्रैक्टिस पेपर तो कर ही लिए, उसमें भी कुछ वन मार्क के क्वेश्चंस हैं। ठीक है, तो उन्हें तो आपको करने ही करने हैं अच्छे से, लेकिन ये भी कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, आप इसको भी जरूर कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर वन आपके पास यहाँ पर है, graphically the pair of linear pair of equation represent two lines which are. कह रहा अगर हम ग्राफिकली देखें, मतलब कि इसको अगर हम ग्राफ पे बना के देखें तो इन दोनों इक्वेशन के जो लाइंस बनेंगी वो कैसी बनेंगी। तो मैंने यहाँ सॉल्यूशन में लिख दिया पैरेलल लाइंस बनेंगी, पर कैसे बनेंगी तो इस चैप्टर में मैं एक चीज़ आपको अभी क्वेश्चन का सॉल्यूशन दिखाने से पहले एक चीज़ बताऊँगी कि आपको एक टेबल थी यहाँ पर पैरेलल लाइंस की, इंटरसेक्टिंग लाइन की, कोइंसिडेंट लाइन की, वो टेबल आपको अच्छे से याद होनी चाहिए, कंडीशंस सारी याद होनी चाहिए। ऑलमोस्ट क्वेश्चन उन कंडीशंस के ऊपर ही आते हैं। ठीक है, वन मार्क के क्वेश्चन उसी में ही आते हैं। आप अपना प्रैक्टिस पेपर उठाओ डीओई के, जो हमने फोर प्रैक्टिस पेपर अच्छे से कर लिए हैं उनको, उनमें भी सारे क्वेश्चंस जो वन मार्क के आए हैं इस चैप्टर के वो ऐसे ही आए हैं। ठीक है ना, चलिए मैं दिखा देती हूँ ये पैरेलल लाइन आया कैसे। यहाँ पर देखो ये दो इक्वेशन मुझे दे रखी थी, मैंने इससे क्या किया, A one A two B one B two C one C two ये निकाल लिया। निकाल सकते हैं ना, ये ए वन है, ये ए टू है, ये बी वन है, ये बी टू है, ये सी वन है, ये सी टू है, इसके आगे कुछ नहीं है तो वन है। ठीक है, अब पैरेलल लाइन के केस में कंडीशन थी मेरे पास A one upon A two is equal to B one upon B two is not equal to C one upon C two. तो जब मैंने इनको देखा ना तो ये कंडीशन सेटिस्फाइड कर रहा है, A one upon A two तो है, बिल्कुल है, B one upon B two भी है, लेकिन वो C one upon C two के इक्वल नहीं था, इसलिए मैंने वहां पर लिख दिया कि जो मेरी, जब मैं इस दो इक्वेशंस को ग्राफ पे प्लॉट करूंगी तो मेरी पैरेलल लाइंस आएंगी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टू। कह रहा है आपसे द पेयर ऑफ इक्वेशन, फिर यहाँ दो इक्वेशन दे रखी है, हैव डैश सॉल्यूशंस। तो पहले आप यहाँ पर इक्वेशंस लिखो, A one A two B one B two C one C two सब निकाल लो। अब फिर मैंने यहाँ पर देखा कि ना मेरा A one upon A two जो है वो B one upon B two के इक्वल है, लेकिन C one upon C two के इक्वल नहीं है। तो इसका मतलब वही ये पैरेलल लाइंस वाला केस आ गया दोबारा से, लेकिन यहाँ पर मुझे लाइंस नहीं बतानी, सॉल्यूशंस बताने। तो पैरेलल लाइन के केस में सॉल्यूशंस होते क्या है, नो सॉल्यूशन। तो इसका मतलब इन दोनों इक्वेशन में क्या होगा, विल हैव नो सॉल्यूशंस। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। कह रहा है if a pair of linear equation is consistent then the line will be. अगर दो लीनियर इक्वेशन हो और वो कंसिस्टेंट हो तो लाइन कैसी बन सकती है, दो तरीके से बन सकती थी, इंटरसेक्टिंग और कोइंसिडेंट। क्योंकि इनकंसिस्टेंट के केस में तो पैरेलल लाइंस बनती है, कंसिस्टेंट में दो ही थी, इंटरसेक्टिंग और कोइंसिडेंट, तो वो दोनों ही आपको यहाँ लिखनी है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर आते हैं यहाँ पर, the pair of equation X is equal to A and Y is equal to B, graphically represent lines which are, देखो यहाँ पर आपको कह रहा है ये दो इक्वेशन है, एक्स ए और वाई बी है। जब एक्स ए है तो इसका मतलब वाई की वैल्यू जीरो होगी, और जब वाई बी है तो इसका मतलब एक्स की वैल्यू जीरो होगी। तो ये एक बार ऐसे आ जाएगी, ठीक है ना। और अगर मैं दूसरा केस लूं तो वो ऐसे बनेगी। तो ये क्या कर रहा है, इंटरसेक्ट कर रहा है किसको, ए और बी को। तो कैसी लाइन बनेगी, इंटरसेक्टिंग लाइन बनेगी, ठीक है। तो वही मैंने यहाँ लिख दिया इंटरसेक्टिंग और ब्रैकेट में लिख दिया ए और बी, क्योंकि ए और बी की ही बन रही है, क्योंकि पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन मेरे पास यही है, x is equal to A और y is equal to B, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव आप पे कह रहा है for which values of P will the linear will the line represent by the following pair of linear equation be parallel. तो यहाँ पर अगर आप देखो तो आपको दो ये इक्वेशंस दे रखी है। कह रहा है ये दोनों इक्वेशंस जो हैं ये पैरेलल लाइंस की इक्वेशन है, तो आप इस P की वैल्यू फाइंड कर दो। तो पैरेलल लाइन की इक्वेशन में मेरे पास कंडीशन क्या होती है, A one upon A two is equals to B one upon B two is not equal to C one upon C two. तो मैंने यहाँ से A one A two B one B two C one C two निकाल लिए, ठीक है। फिर ये अपनी कंडीशन लिख दी, ये मेरे पास पैरेलल लाइन की कंडीशन है। लिखने के बाद वैल्यूज को पुट कर दिया, ए वन की जगह A one, B A two की जगह ए टू, बी वन की जगह बी वन, सी टू की जगह C two, sorry B two की जगह बी टू, फिर सी वन की जगह सी वन और सी टू की जगह सी टू, ठीक है। अब देखो पी की वैल्यू निकालनी है तो इन दोनों को सॉल्व करना पड़ेगा, इसको माइनस से माइनस से मैंने कट कर दिया है सब, तो पी मेरा आ गया not equal to ten, cross multiply किया, इसका मतलब पी की वैल्यू कुछ भी हो सकती है टेन को छोड़ के, टेन नहीं होगी क्योंकि वो नॉट इक्वल टू लगा हुआ है वहां पर। तो P can have any number other than ten, ten को छोड़ के कोई भी नंबर हो सकता है पी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। कह रहा है A one X B one Y C one is equal to zero, A two X B two Y C two is equal to zero are the system of two simultaneously linear equation. If a1 upon a2 is equals to b1 upon b2 is equals to c1 upon c2, then the system has। तो यहाँ पर आपसे क्या कह रहा है कि आपको यहाँ पर दो इक्वेशंस दे रखी हैं, ठीक है। तो देखो ये दो इक्वेशंस दे रखी हैं और हमसे कह रहा है A one upon A two जो है वो B one upon B two के इक्वल है और C one upon C two के इक्वल है। तो सिस्टम में कैसे सॉल्यूशन होंगे, तो यहाँ नो सॉल्यूशन नहीं आएगा, यहाँ आएगा इनफाइनाइट। ये शायद आंसर मैंने ऊपर नीचे लिख दिए हैं गलती से, इसका नो सॉल्यूशन होगा। अभी जब हम इसे करेंगे ना तो इसको भी देख लेंगे एक बारी, पर आप इसको यहाँ पर सही लिखिएगा, ठीक है।
तो क्या कह रहा था क्वेश्चन में, आपको दो इक्वेशन दे रखी थी, एक कंडीशन दे रखी थी, बस आपको ये बताना है ये कंडीशन है किसकी। तो तीनों जब इक्वल होते हैं, A one upon A two, B one upon B two और C one upon C two, तो कितने सॉल्यूशंस होते हैं, इनफाइनाइट सॉल्यूशंस होते हैं हमारे पास, ठीक है। सेम क्वेश्चन नंबर सेवन है, वही दो इक्वेशंस आपको दे रखी हैं, लेकिन हाँ कंडीशन थोड़ी चेंज कर दी है। यहाँ पर A one upon A two is equal to B one upon B two तो है, लेकिन वो नॉट इक्वल टू है C one upon C two के, तो इस केस में होंगे मेरे पास नो सॉल्यूशन, क्योंकि अभी हमने किया था कौन सी लाइंस बनेंगी यहाँ पर, पैरेलल लाइंस बनती है ना नो सॉल्यूशन के केस में, और इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशंस में हमारे पास कोइंसिडेंट लाइंस बनती है, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर एट पे आ गए हम। कह रहे हैं यहाँ पर three x plus four y plus two is equal to zero, nine x plus twelve y plus six is equal to zero represent dash lines. तो देखो अभी मैंने पूरा सॉल्व नहीं किया है, तो आपको कह रहा था कि बताओ ये कैसी लाइंस बनाएंगे। तो अगर हम देखें A one upon A two मेरे पास है थ्री अपॉन नाइन, इसका मतलब वन अपॉन थ्री है। और अगर हम B one upon B two देखें तो वो है मेरे पास फोर अपॉन ट्वेल्व, इसका मतलब वन अपॉन थ्री है। और अगर हम अपना C one upon C two देखें तो वो है हमारे पास टू अपॉन सिक्स, तो इसको टू लिख देते हैं, तो ये भी मेरा वन अपॉन थ्री है। तो आप देख रहे हो तीनों ही इक्वल है। अभी हमने किया जब तीनों इक्वल होते हैं तो क्या होता है, इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशन, और कौन सी लाइन बनती है, कोइंसिडेंट लाइन बनती है हमारी, ठीक है। तो वही लाइंस आपको लिखनी थी तो वो हमने यहाँ लिख दिया। आप देख रहे हो ना एक टेबल से कितने सारे क्वेश्चंस हो सकते हैं, तो बस आप वो टेबल इस चैप्टर के अच्छे से याद कर लेना ताकि वन मार्क के क्वेश्चन आप इजीली कर सको इस चैप्टर के, ठीक है। उसके बाद आपसे कह रहा है a pair of linear equation dash if it has no solution. ये भी अभी हमने ऊपर किया था, कंसिस्टेंट के केस में दो था, इंटरसेक्टिंग और कोइंसिडेंट, तो नो सॉल्यूशन के केस में कैसी होती है, इनकंसिस्टेंट होती है, ठीक है। चलिए लास्ट क्वेश्चन और देख लेते हैं, question number ten. If a line given by three x plus two k y is equal to two and two x plus five y plus one is equal to zero are parallel, then find the value of k. ये दोनों लाइंस जो है ना वो पैरेलल है, तो k की वैल्यू फाइंड करनी है। तो पैरेलल लाइन की कंडीशन अगर हम देखें तो a one upon A two is equals to B one upon B two is not equal to C one upon C two होती है, यही होती है। तो वो चीज़ मैंने पहले यहाँ पर लिख ली। अब A one upon A two की, A one upon A two की जगह उसकी value, B one upon B two की जगह उसकी value, C one upon C two, एक बार ध्यान से देखो, ये टू यहाँ इज इक्वल टू के बाद है और ये वन इज इक्वल टू से पहले है, तो इसको भी इधर ले आऊंगी, तो इसका मतलब ये सी वन मेरा माइनस टू होगा। कई बच्चे जल्दबाजी में इसको प्लस का ही टू लिख देंगे, तो आप ध्यान दीजिएगा यहाँ पर मिस्टेक ना हो जाए, इसलिए मैं इस पर स्टार बना देती हूँ कि आपको यहाँ ध्यान देना है। अब आपको के की वैल्यू फाइंड करनी है ना, अब तो हो जाएगी, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया, इसको इससे कर दिया, इसको इससे कर दिया, तो के की वैल्यू मेरे पास यहाँ पर कितनी आ गई है, फिफ्टीन बाय फोर।
ठीक है, तो ये थे आपके पास कुछ क्वेश्चंस, मैंने टेन ही क्वेश्चंस लिए इस चैप्टर के, क्योंकि लगभग सारे क्वेश्चन इसी पैटर्न पे आए हुए हैं। सिर्फ आपको वो टेबल याद करने की जरूरत है। किसी में आपसे सॉल्यूशंस पूछ रहा है, किसी में लाइन पूछ रहा है, किसी में कंडीशन, मतलब आपको बता दिया है कि पैरेलल लाइन है या इंटरसेक्टिंग लाइन है, तो एक वेरिएबल दे देगा, उसकी वैल्यू आपको निकालनी होगी। लगभग इस चैप्टर के वन मार्क के क्वेश्चन ऐसे ही आएंगे इसी पैटर्न पे। तो आप इन टेन क्वेश्चंस को अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए, बस डिजिट चेंज होगी या फिर आपको वो चेंज कर देगा, कंडीशन चेंज कर देगा, ठीक है ना। चलिए अब हम नेक्स्ट क्लास में क्या करेंगे, जो हमारा नेक्स्ट चैप्टर है चैप्टर नंबर फोर, उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कर लेंगे वन मार्क के, ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.